नमस्कार, मैं हूं मनमोहित और आप देख रहे हैं PRESSVARTA EK NAZAR की एक खास रिपोर्ट। इस समय मैं मौजूद हूं वार्ड नंबर 4 में और हम ग्राउंड रिपोर्ट क्या है, किस तरह से काम हुए हैं, किस तरह के नहीं हुए। तो वार्ड नंबर 4 में मैं मौजूद हूं, मेरे साथ रणधीर जी हैं, वार्ड के पार्षद, उनसे बातचीत करते हैं। अ, सर, बात करें किस तरह के काम हुए हैं, क्या हुआ है?
नमस्कार जी, आपकी PRESSVARTA का मैं धन्यवाद करता हूँ जो मेरे वार्ड में आज आप आए हो। वार्ड का असली बात 2016 में हमारा 25 सितंबर 2016 को हमारे इलेक्शन हुए थे, हम पार्षद चुने गए थे। और उसके बाद मैं नगर परिषद से वाइस चेयरमैन रहा, फिर मैं दो साल मैं एज ए प्रधान भी, कार्यकारी प्रधान के तौर पे भी काम किया है। और शहर में काम करने का मौका मिला मुझे जैसे कार्यकारी प्रधान के तौर पे। पहले वार्ड में हमने सबसे पहले मेरे वार्ड में पानी की समस्या बहुत ज़्यादा थी। पाइपें जो पुरानी पड़ी हुई थी प्लास्टिक की थी और बुरा हाल था, पानी हर जगह लीकिंग थी और, और पानी की मिक्सिंग होके आता था घरों में, काला पानी आ रहा था, बहुत बुरा हाल था। सबसे पहले मैंने पाइपलाइन सारी चेंज करवाई है, कुछ पहले चेंज भी थी और ज़्यादातर अब मैंने चेंज करवाई है, अफसरों से जाके लिख के रिटर्न में दे के चेंज करवाई है। और उसके बाद गलियाँ बनवाई हैं जो भी है। मेरे वार्ड में सिर्फ दो कॉलोनी ऐसी हैं, जैसे जई कॉलोनी और संत नगर, उसमें अनप्रूव्ड होने के कारण काम नहीं हो सका। वैसे हाउस में पास है वो, मेरी तरफ से तो हाउस में हमने रखी है, पास की हुई है, पर वो जई कॉलोनी में तो हुड्डा सेक्टर ने एक्वायर कर रखी है कुछ ज़मीन, ये जई कॉलोनी आई हुई है हुड्डा सेक्टर में, और उस कारण नहीं हो सका। और संत नगर अनप्रूव्ड होने के कारण वहाँ काम नहीं हो सका। पर सीवर लाइन मैंने डलवाई वहाँ पे, सीवर लाइन वहाँ भी डली हुई है और इधर भी मेन रोड तक जो सीवर लाइन डली हुई है। और सीवर लाइन का मेरे में अब वार्ड में कोई ऐसा नहीं है, गलियाँ सारी में सीवर लाइन डल गया, ऑलमोस्ट ही गलियाँ भी बन गई हैं, सिर्फ वो दो कॉलोनियों में गलियाँ नहीं बनी, बाकी तकरीबन बन गई हैं। और बिजली के पोल में तार ढिली थी जो भी, वो सारी ऑलरेडी अब कंप्लीट है, तारें कसी गई हैं, सारे पोल बड़े लग गए हैं और कंप्लीट हो गया काम। और काम तो चलता ही रहता है, ऐसे तो ये है नहीं भी मैं कह दूँ जी मैंने सारा काम अब करा दिया आगे काम नहीं होगा, काम तो चलते रहते हैं। और जो बड़ी थी वो था ऐसे जी, हमारे जो पानी बरसाती पानी भरता था ना जी, उसमें दिक्कत थी। हमारे यहाँ सारा हुड्डा चौक क्या ये बस स्टैंड तक पानी सारा भर जाता था। उसके लिए हमने जब कार्यकारी प्रधान होने के नाते 9 करोड़ रुपए के लिए जो, जो बरसाती पानी की निकासी के लिए एक तो जगह यहाँ पे स्कूल के पास में हमारी जगह पड़ी थी, वो हमने दे के उसमें ए, अपना पाइपलाइन सारी डल के और ये गई है रंगोई तक गया हुआ है।
ये सारा बरसाती पानी का काम चल ही रहा है, सारा जोरों पे चल रहा है। और दूसरा सीवर की लाइन थी हमारे आगे, छोटी थी, ये हुड्डा चौक तक तो लाइन थी चौबीस इंची, आगे लाइन थी सारी पंद्रह सोलह इंच थी लाइन, वो हमने बड़ी करवा के चौबीस इंची लाइन जो दिल्ली वाले पुल तक, हिसार रोड दिल्ली वाले पुल तक गई हुई है, जो दोनों तरफ से हमारा वो सीवर वाली भी समस्या, उसमें कुछ ये हो गया था, फॉरेस्ट वालों ने अपना हमें एनओसी नहीं मिली थी उस ठेकेदार को, उसके कारण थोड़ा काम डिले हो गया। अब पेड़ कट रहे हैं और एनओसी मिल गई उनको, उन्होंने अपना जो भी था डेवलपमेंट वो, वो भर दिया, उसका जो भी खर्चा था, जैसे उसमें बारह लाख रुपए उन्होंने भरना था, वो उन्होंने फॉरेस्ट वालों को भरा नहीं था, वो उन्होंने भर दिया। वो भी सीवर वाला जब कनेक्शन सारा हो जाएगा बड़ी लाइन से, और वो भी समस्या मेरे ऑलमोस्ट सारा हो जाएगी, सही हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी।
हाँ सर, वार्ड नंबर चार की बात की जाए, शुरुआत कहाँ से होती है, एंड कहाँ होता है? वार्ड लंबा चौड़ा बताया जा रहा है।
वार्ड हमारा ये होता है जी, ये पुलिस चौकी वाली गली है जो इस यहाँ से लेके और इधर जो है डीसी कॉलोनी को जो रोड जाती है हुड्डा चौक, हुड्डा वाली रोड से उधर, और आगे दिल्ली वाले पुल तक, और फ्रेंड्स कॉलोनी जो कंगनपुर रोड से लेके फ्रेंड्स कॉलोनी दिल्ली वाला पुल तक, वो हमारे तरफ रोड है। एक हमारे प्लाट है वहाँ पे इंदिरा कॉलोनी, वो मेरे में है, जई कॉलोनी संत नगर ये भी मेरे अंडर है।
तो किस तरह की लोगों को उम्मीदें थी स्टार्टिंग में जब आप यहाँ पार्षद बने हैं, तो किस तरह की दिक्कतें आई है और किन किन समस्याओं का निदान, और अब लोगों को अगर दोबारा मौका आपको मिलता है तो किस तरह की उम्मीदें रहेंगी लोगों को?
ऐसे है जी, मेरे पिताजी भी दो बार पार्षद रहे हैं ये इसी वार्ड से, और 1971 से वो इस गांव के नंबरदार भी थे, खैरपुर के, खैरपुर वार्ड के, खैरपुर गांव के 1971 से वो मेरे पिताजी नंबरदार हैं और दो बार पार्षद भी रहे हैं।
जी।
और उसके बाद सरकार ने मुझे मौका दिया, ये अपना हमारे, मैं कांग्रेस पार्टी से पीछे बिलोंग रखता हूँ, उन्होंने मुझे मौका दिया भी आप इलेक्शन लड़ो यहाँ से वार्ड नंबर चार से, और वार्ड नंबर चार से मेरे पार्षद लोगों ने भारी मत से साढ़े पाँच सौ वोट से जिताया था।
जी।
और लोगों का समर्थन है, पुराने हमारे सभी रिलेशन है, कोई ऐसी बात नहीं, कोई नए वाली बात नहीं थी, सारा पुराना ही जैसे सिस्टम आपस में भाईचारा है। ये इलेक्शन ही भाईचारे का होता है, तो ये कोई पार्टी का तो इलेक्शन नहीं होता। सभी पार्टियों वालों ने सबने मिलजुल कर साथ दे के मुझे पार्षद बनाया था।
तो फिर इस बार भी आगामी दो या तीन महीने में इलेक्शन दोबारा होंगे, तो किस तरह की उम्मीद मानी जाए?
अब ऐसे है जी, पता मैं थोड़ा सा, मेरे पिताजी थोड़े बीमार होने के कारण आगे देखो भी इलेक्शन तो कोई लड़ेगा हमारे ग्रुप से, पार्टी से या परिवार से, कोई ना कोई कोई और कोई भाई लड़ेगा इलेक्शन, तो मेरा थोड़ा सा ये है अभी इस बार इलेक्शन शायद ना लड़ूं, चांस तो ये है मुझे भी इलेक्शन अब पार्षद वाला इलेक्शन नहीं मैंने लड़ना, तो आगे देखो जो समान पता नहीं क्या है, आगे क्या होना है क्या नहीं, वो तो बाद की बात है, पर मेरा अभी मन नहीं है इलेक्शन लड़ने का।
जी।
बाकी और लोगों की जो सेवा है वो मैं उसी तरह करता रहूँगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं। कोई भी काम होगा, किसी तरह का काम होगा, तो मुझे शहर के कार्यकारी प्रधान होने के नाते मौका मिला है, तो मैंने सारे शहर में सभी वार्ड, आप सभी इकतीस पार्षदों को मैंने साथ लेके चला हूँ। इकतीस पार्षद मेरे साथ थे, सभी का काम मैंने वार्ड एक समान करवाया, किसी का इस साथ भेदभाव नहीं हुआ, किसी कोई मेरे पर आज तक किसी ने मेरे खिलाफ कोई एमसी नहीं कह सकता भी रणधीर सिंह ने किसी के साथ भेदभाव किया है, किसी की रिस्पेक्ट में कमी आई है। मैंने सबकी रिस्पेक्ट की है, सबका मान सम्मान किया है और सब पार्षद मेरे साथ थे, चाहे वो किसी भी पार्टी के थे, चाहे बीजेपी के थे, चाहे इनेलो के थे, चाहे कांग्रेस थे। चलो कांग्रेस का तो मैं है ही था, और हरियाणा लोकहित पार्टी के भी थे, कांडा साहब के भी थे, सभी पार्षदों ने मेरा साथ दिया है और बहुत बढ़िया तरीके से हमारी कमेटी चली है। हमने जो एजेंडे जैसे भी पास हुए हैं उनमें प्रॉपर काम हो गया। जितने मेरी मीटिंगें हुई हैं, जो भी काम हुए थे, जितने भी उन्होंने काम दिए थे, उनके कंप्लीट हो गए। वार्ड नंबर एक था, पंद्रह था, इसमें तो बड़े काम हुए हैं। वार्ड नंबर एक में तो पाँच करोड़, साढ़े पाँच करोड़ का टेंडर लगवाया था और ग्यारह नंबर वार्ड में भी दो करोड़ के आसपास का था, नौ नंबर वार्ड में भी था दो करोड़ के आसपास, एक पंद्रह नंबर वार्ड में भी था। तो कोई भी किसी तरह का कोई भी पार्षद से आप पूछ लेना भी उन्होंने कोई भी पार्टी का होने नाते भी मैंने किसी से भेदभाव नहीं किया, सबको समान इज्जत मान दिया है, सबका काम किया है और सबके साथ मिलके चले हम।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। तो बिल्कुल वार्ड में कोई भी भेदभाव नहीं किया, तमाम विकास करवाए गए हैं। चुनाव लड़ने की इच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी लोगों की आ, सेवा करना चाहेंगे रणधीर सिंह जी। विशेष बातचीत है, आ, वार्ड के जो तमाम समस्या है उनका निदान हो, हालांकि कुछ प्रॉब्लम्स है वो पेंडिंग है, उसका भी शीघ्र समाधान हो जाएगा। तो इस, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आपके भी वार्ड में किसी तरह की समस्या है तो आप हमें कमेंट कर कमेंट कर अपनी बात बता सकते हैं। तो फिलहाल आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दीजिए, कमेंट कर अपने दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।